दोस्तों, जब भी हम भारत की नदियों की बात करते हैं तो हमारे दिमाग में दो बहुत ही अलग अलग तस्वीरें आती हैं। एक और हिमालय की ऊंचाइयों से बहती ठंडी और तेज धार वाली नदियाँ और दूसरी ओर प्रायद्वीपीय भारत की गर्म धूप में बहती धीमी और संतुलित नदियाँ। हिमालय की नदियाँ जैसे गंगा और यमुना जो कि ताजगी और शक्ति का प्रतीक है, और प्रायद्वीपीय नदियाँ जैसे कृष्णा और गोदावरी जो निरंतरता और स्थिरता का प्रतीक है। यह दोनों प्रकार की नदियाँ न सिर्फ भौगोलिक दृष्टि से अलग अलग हैं, बल्कि इनके प्रभाव और महत्व भी अनोखे और अलग हैं। तो चलिए इन दोनों ही नदियों की दुनिया में डुबकी लगाते हैं और खोजते हैं कि इनके बीच के अंतर क्या हैं। एग्जाम में आप इस तरीके का चार्ट बना सकते हो जहाँ पे एक तरफ आप लिखोगे Himalayan रिवर्स यानी कि हिमालय की नदियाँ और दूसरी तरफ आप लिखोगे Peninsular रिवर यानी कि प्रायद्वीपीय नदियाँ। अब देखिए, पहला अंतर तो यही है कि जो हिमालय की नदियां हैं वो बारहमासी नदियां होती है, क्योंकि उनका जो स्रोत होता है वो एक ग्लेशियर होता है। जैसा कि आपको पता है कि बर्फ़ जो है, ग्लेशियर जो है वो एक बड़ी तादाद में जमा हुआ है, काफ़ी हज़ारों सालों से जमा हुआ है, तो उसका जो पानी है वो धीरे धीरे करके नदियों में बहता हुआ आता है, इसलिए इनका जो पानी है कभी समाप्त नहीं होता है। उदाहरण के तौर पे गंगा नदी है, वो कभी सूखती नहीं है, जाहिर सी बात है, वो बहती ही रहती है बारह महीने तक। इसके अलावा यमुना है और कोसी जैसी नदियाँ हैं। वहीं जो प्रायद्वीपीय नदियां हैं वो मौसमी नदियां भी कहलाती हैं, क्योंकि इनका जो उफान है वो दक्षिण पश्चिम से आने वाले मानसून पर निर्भर करता है। जब दक्षिण पश्चिम से मानसून उठता है तो ऐसी स्थिति में ये जो नदियां हैं वो भर जाती हैं और ये उफान पे आ जाती हैं, जैसे कि नर्मदा हो गई, गोदावरी हो गई और कृष्णा हो गई। दूसरा अंतर है इनका बेसिन क्षेत्र। अब बेसिन क्षेत्र क्या होता है, तो देखो, चूंकि ये नदी हिमालय से बहती हुई आ रही है और समुद्र में जाके गिरेगी, तो ऐसे में इनके बीच का रास्ता बहुत लंबा होता है। उस लंबे रास्ते में कई सारी ऐसी नदियां होती हैं जिनको आप सहायक नदियां कहते हो, वो इनसे आके मिलती हैं। तो जितना एरिया इन सहायक नदियों का ओवरऑल कवर होता है उसे आप बेसिन क्षेत्र कहते हो। तो Himalayan रिवर्स जो होती हैं, हिमालय की नदियां, उनका बेसिन क्षेत्र बड़ा होता है और प्रायद्वीपीय नदियों का बेसिन क्षेत्र छोटा होता है। तीसरा अंतर है इनकी लंबाई। अब चूंकि हिमालय से लेके ओशियन यानी कि समुद्र तक का रास्ता बहुत लंबा होता है, तो ऐसे में ज़्यादातर Himalayan नदियां जो होती हैं वो काफ़ी लंबी होती हैं। वहीं जो प्रायद्वीपीय नदियां होती हैं वो छोटी होती हैं, क्योंकि आप देखोगे कि ये मध्य भारत से ऑलमोस्ट शुरू होती हैं और ज़्यादातर जो है बंगाल की खाड़ी में जाती हैं और कुछ जो है आपके अरब सागर की तरफ जाती हैं। तो ऐसे में इनकी लंबाई उतनी ज़्यादा नहीं होती है। तो आप याद रखिए कि ज़्यादा लंबी नदियाँ कौन सी होती है, हिमालय की नदियाँ। हिमालय की नदियों की जो घाटियाँ होती हैं वो काफ़ी गहरी होती हैं, इसलिए कई बार क्या होता है कि नदियों का थोड़ा सा हिस्सा जो होता है वो ग्राउंड वाटर की तरफ भी चला जाता है। मतलब ज़्यादातर हिस्सा तो जो है समुद्र में भी जाता है, लेकिन कुछ हिस्सा जो होता है वो ज़मीन में चला जाता है, ग्राउंड वाटर आप कह सकते हो। लेकिन अगर आप बात करोगे प्रायद्वीपीय नदियों की, तो वो नदियाँ चट्टान के ऊपर से बहती हैं, इसलिए वो डायरेक्टली समुद्र के अंदर जाती हैं। इनका ज़्यादातर पानी सीधे ही समुद्र के अंदर जाता है। अगले अंतर में अगर आप हिमालय की नदियों का रास्ता देखोगे तो वो बिल्कुल मुलायम मिट्टी से होके गुजरती है, ज़्यादातर मैदानों से होके गुजरती है, और इसी वजह से ये नदियाँ जो होती हैं वो थोड़ी घुमावदार होती हैं। आप देख सकते हो उनका रास्ता थोड़ा सा घुमावदार होता है, चूँकि मिट्टी है तो मिट्टी को साइड करते हुए जा सकती हैं नदियाँ। लेकिन जो प्रायद्वीपीय नदियाँ होती है वो एक पठारी एरिया से बहती है।
पश्चिम में सह्याद्री पर्वतमाला है, उसके बाद दक्कन का पठार है, उसके बाद पूर्वी पर्वतमाला है। तो ऐसे में ये पूरा एरिया जो होता है पठारी होता है। तो उस स्थिति में ये जो नदियाँ होती हैं ना, बिल्कुल सीधी बहती हैं, मतलब थोड़ा घुमाव इनके अंदर भी होता है लेकिन ज़्यादा घुमाव नहीं होता है। और ज़्यादातर प्रायद्वीपीय नदियाँ जो है वो दरारों के बीच से होके गुजरती हैं। तो ध्यान से समझो, एक जो है जो मैदानों से होके गुजरती है इसलिए उसका रास्ता घुमावदार है, और एक जो है दरारों के बीच से होके गुजरती है क्योंकि वो पठारी एरिया से निकलती है। तो ये अंतर भी आपको याद रखना है। आखिर में एक इंपॉर्टेंट अंतर और आता है कि जो हिमालय की नदियां हैं, चूंकि वो बहुत दूर से बह के आती हैं, तो ऐसे में जब ये समुद्र के पास पहुंचती हैं तो ये बहुत सारा अवसाद अपने साथ लेके आती हैं। मिट्टी हो गई, कंकर हो गए, तो ऐसी स्थिति में इनकी जो धार है वो स्लो हो जाती है, धीमी हो जाती है। जब ये समुद्र के पास आती है तब ये क्या करती है कि अलग-अलग हिस्सों में टूटने लगती है। खासकर ऐसा त्रिकोण वाला आकार ये बनाने लगती है कि एक धारा यहाँ निकल गई, एक यहाँ निकल गई, बीच-बीच में मिट्टी होती है, बीच-बीच में से पानी की धारा निकलती है। इस पूरे एरिया को आप डेल्टा कहते हो। तो हिमालय की ज़्यादातर नदियाँ जो है वो डेल्टा बनाती हैं क्योंकि उनकी रफ्तार धीमी हो जाती है समुद्र के पास। वहीं अगर आप बात करोगे प्रायद्वीपीय नदियों की तो वो डेल्टा कम बनाती है और एस्चुरी ज़्यादा बनाती है। अब एस्चुरी क्या होता है, देखो अगर समुद्र के पास आते आते किसी नदी की धारा तेज होती है, ज़्यादा तेज आता है पानी, तो ऐसे में जितना भी अवसाद वो अपने साथ लाई है नदी, जैसे कि कंकड़ पत्थर मिट्टी, तो उसको लेके वो सीधा समुद्र में ही जाती है। ध्यान से समझो कि जो हिमालय की नदियां हैं जो अवसाद अपने साथ लाती हैं वो तो किनारे पे छोड़ देती हैं और ऐसा डेल्टा बना लेती हैं, लेकिन जो प्रायद्वीपीय नदियां हैं उनकी धारा तेज होती है, तो ऐसे में वो सारी मिट्टी कंकर लेके सीधे समुद्र में ही चली जाती है। तो इस स्थिति में एक एस्चुरी तैयार होती है। ये एस्चुरी है और ये डेल्टा है। याद रखना दोनों के बीच के अंतर को, हालांकि पहले भी मैं बता चुका हूं कि अगर धारा कम हो जाती है तो डेल्टा बन जाता है और धारा तेज होती है नदी की तो एस्चुरी बन जाती है इस तरीके की। तो जो Himalayan नदियां हैं वो ज़्यादातर डेल्टा बनाती हैं और प्रायद्वीपीय नदियां एस्चुरी बनाती हैं। तो ये कुछ अंतर होते हैं जो आपको याद रखने हैं। कभी-कभी क्या होता है कि सवाल पूछ लिए जाते हैं, एमसीक्यू भी बन जाता है और कभी-कभी आपको बड़े आंसर के अंदर भी ये चीज़ काम आ जाती है। और मुझसे कई बार लोगों ने सवाल पूछा है तो मैंने ये सोचा कि अलग से वीडियो होनी चाहिए। तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल साबित रही होगी। अगर इसके बाद भी इसके अंदर आपको कोई क्वेरी आती है, कोई दिक्कत आती है, तो आप हमें कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। तो दोस्तों आज की इस वीडियो के अंदर बस इतना ही। See you in the next one.